हेलो बच्चों, मैं लखन सैनी, Rajasthan सरकार और वेदांता के सीएसआर इनिशिएटिव ई कक्षा में आप सबका स्वागत करता हूं, जिसके टेक्निकल पार्टनर हैं मिशन ज्ञान। बच्चों, हम पढ़ रहे हैं कक्षा 10 की गणित की पाठ्य पुस्तक का अध्याय तीन, दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म। भाग 21 के अंदर हम चर्चा करेंगे प्रश्नावली 3.7 की प्रश्न संख्या 1 से 8 तक। देखिए बच्चों, पहला प्रश्न, प्रश्नावली 3.7 प्रश्न संख्या 1, दो मित्रों अनी और बीजू की आयु का अंतर, आयु में तीन वर्ष का अंतर है। अनी के पिता धर्म की आयु अनी की आयु की दुगनी और बीजू की आयु अपनी बहन कैथी की आयु की दुगनी है। कैथी और धर्म की आयु का अंतर तीस वर्ष है। अनी और बीजू की आयु ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर आप ध्यान दें बच्चों, अनी और बीजू की आयु का अंतर आपको तीन वर्ष दिया गया है। तो अनी बड़ी है या बीजू बड़ा है, हमें कुछ भी क्लियर नहीं है। तो हम प्रत्येक स्थिति में इसका उत्तर देंगे, प्रत्येक स्थिति में उत्तर देंगे। तो देखिए, स्थिति एक, पहली स्थिति, यदि यदि अनी बीजू से बीजू से बड़ी है तब, अगर अनी बीजू से बड़ी है तब हम किस प्रकार से हल करेंगे। देखो इस स्थिति का हल देखिए, माना अनी की अनी की आयु बराबर एक्स वर्ष तथा बीजू की आयु बीजू की आयु बराबर वाई वर्ष। अब अब देखिए, अब क्योंकि क्या है, प्रश्न में आपको दिया गया है अनी के पिता धर्म की आयु अन्नी की आयु की दुगनी है। तो देखिए, क्योंकि धर्म की आयु बराबर है दो गुना अनी की आयु, अनी की आयु, तो यहां से यहां से धर्म की आयु हो जाएगी, धर्म की आयु हो जाएगी दो एक्स वर्ष। कितनी हो जाएगी? दो गुणा एक्स अर्थात दो एक्स वर्ष। तथा क्योंकि बीजू की आयु जो है, वो किसके बराबर है? क्या कहा गया है? बीजू की आयु अपनी बहन कैथी की आयु की दोगुनी है। बीजू की आयु बराबर है दो गुना कैथी की आयु। यहाँ से यहाँ से कैथी की आयु हो जाएगी बच्चों, कैथी की आयु हो जाएगी बीजू की आयु बटे दो वर्ष। ये गुणा वाला दो इधर बीजू की आयु में भाग लगा देंगे तो कैथी की आयु आ जाएगी। इन्हीं चार लोगों की प्रश्न में बात हो रही थी, चारों की आयु की गणना हमने कर ली है बीजीय रूप में। अब प्रश्नानुसार देखिए बच्चों, प्रश्नानुसार आपसे कहा गया है बीजू और अन्नी की आयु का अंतर। तो देखिए अन्नी और बीजू की आयु में अंतर है तीन वर्ष। अन्नी बड़ी है तो अन्नी माइनस बीजू तीन दे रखा है, अन्नी एक्स माइनस बीजू तीन वर्ष, समीकरण संख्या एक। फिर देखिए, फिर आपसे कहा गया है धर्म धर्म कैथी और धर्म की आयु का अंतर तीस वर्ष। अच्छा एक बात बताइए, क्या मैं दो एक्स माइनस वाई बटे दो लिखूं? ध्यान दीजिएगा, दो एक्स माइनस वाई बटे दो लिखूं या वाई बटे दो माइनस दो एक्स लिखूं, कौन सा अंतर लेंगे? ध्यान दीजिए, धर्म क्या है? धर्म है पिता। तो अगर हम व्यवहारिक दृष्टि से देखें तो पिता को क्या होना चाहिए? अधिक आयु का होना चाहिए, इसीलिए मैं यहां लिख रहा हूं दो एक्स माइनस वाई बटे दो बराबर तीस, समीकरण संख्या दो। हल करेंगे किसी भी एक बीजगणितीय विधि से तो लिखेंगे लिखेंगे बच्चों देखो, x का मान समीकरण एक से निकालकर समीकरण दो में रख दीजिए। लिखेंगे x का मान समीकरण एक से समीकरण समीकरण दो में रखने पर, कौन सी विधि, कौन सी विधि कहते हैं बच्चों इसको? इसको कहते हैं हम प्रतिस्थापन विधि। X का मान हो जाएगा y प्लस तीन, यहां रख दीजिए तीन में, तो दो गुणा y प्लस तीन माइनस वाई बटे दो बराबर है किसके, तीस के। तो ये हो जाएगा दो वाई प्लस छः माइनस वाई बटे दो बराबर तीस, दो से गुणा करें चार वाई प्लस बारह माइनस वाई बराबर तीस। यहाँ से देखिए तीन वाई बराबर आ जाएगा अठारह, तीन वाई बराबर कितना आ जाएगा अठारह। देखिए दो से गुणा करेंगे तो चार वाई, दो से गुणा करेंगे बारह, इसको दो से गुणा करेंगे सिर्फ वाई बचेगा, इधर कितना आ जाएगा साठ आ जाएगा।
बराबर साठ तो ये हो जाएगा तीन वाई बराबर अड़तालीस और y बराबर आ जाएगा, y बराबर आ जाएगा सोलह, y का मान आ जाएगा सोलह। अब देखिए x माइनस वाई बराबर है तीन, क्योंकि x माइनस वाई किसके बराबर है तीन के, इसलिए x बराबर कितना आ जाएगा उन्नीस, y का मान रख दीजिए उन्नीस। अतः अतः अनी की आयु, अनी की आयु जो कि आपने x मानी थी कितना है उन्नीस वर्ष, उन्नीस वर्ष, और बीजू की आयु, बीजू की आयु वो कितनी आ जाएगी सोलह वर्ष। फिर से सोचिए बच्चों केस दो के बारे में, यहां तो हमने कहा कि अनी बीजू से बड़ी है तब ये समीकरण बनेगी x माइनस वाई बराबर थ्री, लेकिन स्थिति दो, स्थिति दो पर विचार कीजिए। स्थिति दो, यदि, यदि बीजू, बीजू क्या है अनी से बड़ा है, अनी से बड़ा है, तब हम अंतर कैसे निकालेंगे? तब देखिए y माइनस एक्स बराबर तीन रहेगा, ये समीकरण एक हो जाएगी और दो एक्स माइनस वाई बटे दो बराबर तीस, ये समीकरण दो रहेगी, ये समीकरण दो रहेगी। अब x का मान निकालोगे तो y माइनस थ्री होगा। समीकरण एक से x का मान समीकरण दो में रखने पर, अब अगर आप इसमें रखोगे तो देखिए आपको मिलेगा दो एक्स की जगह मिलेगा y minus three minus y by two बराबर थर्टी। सबको दो से गुणा कर देंगे तो चार y माइनस तीन माइनस वाई बराबर कितना साठ। ये देखिए चार वाई में से एक वाई गया तो तीन वाई और बारह उधर जाके जुड़ जाएगा, बहत्तर हो जाएगा, यहाँ से y बराबर आ जाएगा चौबीस तिया बहत्तर, y का मान चौबीस तथा तथा बच्चों x का मान कितना आएगा, x का y की जगह चौबीस रख के देखिए तो x का मान आ जाएगा इक्कीस, x का मान आ जाएगा इक्कीस। इस स्थिति में अन्नी की आयु क्या रहेगी, अगर अन्नी छोटी है तो अन्नी इक्कीस वर्ष की होनी चाहिए और बीजू, बीजू कितना होना चाहिए, चौबीस वर्ष का होना चाहिए। तो दोनों ही, दोनों ही उत्तर आपको देने हैं, दोनों ही स्थितियों में उत्तर आपको निकालने हैं बच्चों, ठीक है। अन्नी बड़ी है तब भी और बीजू बड़ा है तब भी, ठीक है। इस तरीके से हल कर लेंगे आप, कोई दिक्कत नहीं है ना।
इस प्रश्न में अब आपको कोई दिक्कत नहीं रहेगी। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। प्रश्न संख्या दो। एक मित्र दूसरे से कहता है कि यदि मुझे एक सौ दे दो तो मैं आपसे दो गुना धनी बन जाऊंगा। ध्यान दीजिएगा, एक मित्र दूसरे से कह रहा है कि यदि दूसरे वाला मित्र उसे सौ दे दे तो पहले वाला उससे दो गुना धनी बन जाएगा। फिर दूसरा उत्तर में क्या कह रहा है उसे भी समझिए। यदि आप मुझे दस दे दें, सिर्फ दस दे दें, सौ नहीं दस दे दें, तो मैं आपसे छह गुना धनी बन जाऊंगा। बताइए कि उनकी क्रमशः क्या संपत्तियां हैं। और ये प्रश्न लिया गया है बच्चों भास्कर द्वितीय की बीजगणित से। भास्कर द्वितीय की किताब है बीजगणित, उससे ये प्रश्न लिया गया है। भास्कर द्वितीय कौन है बच्चों? महान भारतीय गणितज्ञ हैं, उनकी किताब से ये प्रश्न लिया गया है। आइए हम इस प्रश्न को हल करते हैं। आपसे पूछा गया है क्रमशः उनकी संपत्तियां क्या हैं, तो हल में आप मान लेंगे उनकी संपत्तियां। माना कि माना कि दोनों मित्रों की मित्रों की संपत्तियां संपत्तियां क्रमशः क्रमशः एक्स तथा वाई है। अब ये एक्स रुपए भी हो सकती है, हो सकता है स्वर्ण मुद्राएं हो उनके पास। भास्कर द्वितीय के टाइम की बात हो रही है। आपसे क्या कहा गया है, दोनों की संपत्तियां कितनी है वो ज्ञात कीजिए। तो आपने मान लिया कि एक की संपत्ति एक्स है और दूसरे वाले की संपत्ति वाई है। फिर देखिए स्थिति एक, यदि मुझे सौ दे दो, अर्थात अगर अगर दूसरे वाला पहले वाले को सौ दे देता है तो फिर तो फिर उनकी मनी में, उनके धन में क्या संबंध होगा, पहले वाला दो गुना धनी हो जाएगा। तो देखिए स्थिति एक, स्थिति एक, यहां समझिए, ये पहला मित्र है, ये दूसरा मित्र है। पहले वाले के पास है एक्स, दूसरे वाले की संपत्ति है वाई। दूसरे वाले से सौ ले लो, सौ ले लो मतलब इसमें से सौ कम कर दो और पहले वाले में सौ जोड़ दो, इसको दे दो, उससे ले लो, इसको दे दो। अब संबंध क्या है, तब ये जो x प्लस सौ है ना, ये इसका दो गुना है y माइनस सौ का। तो यहाँ से x प्लस सौ बराबर दो y माइनस दो सौ हो गया और x माइनस दो y प्लस तीन सौ बराबर हो गया ज़ीरो, समीकरण संख्या एक। पहली स्थिति में ये समीकरण बनेगी। फिर देखिए स्थिति दो, स्थिति स्थिति दो, यहाँ पर विचार कीजिए, ये पहले मित्र की संपत्ति, ये दूसरे मित्र की संपत्ति। पहले वाले के पास एक्स धन है और दूसरे वाले के पास क्या है, वाई धन। दूसरे वाले ने क्या कहा था, यदि ये पहले वाला उसको 10 दे दे, इसका मतलब इसमें से 10 कम कर लें और इसमें जोड़ दें, तब तब ये जो y प्लस दस है ना, ये हो जाता है छः गुणा x माइनस दस के, अर्थात y प्लस दस बराबर हो जाता है छः एक्स माइनस साठ के। यहाँ से y बराबर हो जाएगा छः एक्स माइनस सत्तर, समीकरण संख्या दो। अब देखिए समीकरण दो से जो y का मान आपने प्राप्त किया है उसको रख दे समीकरण एक में, प्रतिस्थापन विधि का यूज मैं कर रहा हूं बच्चों, तो लिखेंगे समीकरण दो से y का मान समीकरण समीकरण एक में रखने पर, समीकरण एक क्या है, समीकरण एक है x माइनस दो वाई प्लस तीन सौ बराबर जीरो, x माइनस दो वाई प्लस तीन सौ बराबर जीरो। इसमें y की जगह रख देंगे छः एक्स माइनस सत्तर, तो ये हो जाएगा x माइनस दो छः एक्स माइनस सत्तर प्लस तीन सौ बराबर ज़ीरो। क्या यही थी समीकरण संख्या एक, x माइनस दो वाई प्लस तीन सौ बराबर जीरो। y की जगह क्या रखेंगे, छः एक्स माइनस सत्तर, छः एक्स माइनस सत्तर। हल कीजिए बच्चों, x माइनस बारह वाई बारह एक्स, देखिए माइनस दो से छः एक्स को गुणा करेंगे तो माइनस का बारह एक्स, ये प्लस का आ जाएगा एक सौ चालीस प्लस तीन सौ बराबर ज़ीरो। यहाँ से देखिए, यहाँ से x में से बारह एक्स गया तो माइनस का ग्यारह एक्स, उधर जाके प्लस का ग्यारह एक्स हो जाएगा और बराबर में आपके पास आएगा ज़ीरो चार चार। ठीक है, यहाँ से x का मान मिल जाएगा आपको चालीस, x का मान कितना मिल जाएगा चालीस, x का मान मिल जाएगा चालीस। तथा X का मान समीकरण समीकरण दो में रखने पर रखने पर y बराबर y बराबर आपको मिल जाएगा छः x माइनस सत्तर, y बराबर छः चौक चौबीस, दो सौ चालीस माइनस सत्तर। तो क्या y बराबर आपके पास आएगा ज़ीरो सात एक एक सौ सत्तर। अतः अतः बच्चों हमें प्राप्त पता चल गई दोनों मित्रों की संपत्तियां। तो लिखेंगे अतः दोनों मित्रों की संपत्तियां संपत्तियां क्रमशः कितनी हैं? क्रमशः पहले की आपने x मानी थी तो x का मान क्या आया? 40, यहाँ से 40 व दूसरे की कितनी आई? दूसरे की y 170, 170 है। ठीक है, दोनों की संपत्तियां हमें पता पड़ गई 40 और 170। अब पहले के पास 40 करोड़, दूसरे के पास 170 करोड़, ऐसा भी हो सकता है। इकाई हमें पता नहीं है कि संपत्तियां रुपए में है या फिर करोड़ रुपए में या लाख रुपए में या स्वर्ण मुद्राओं में, पता नहीं किसमें, लेकिन आप इस तरीके से उनकी संपत्तियां ज्ञात कर सकते हैं। प्रश्न को ध्यान से पढ़ेंगे, बीजगणितीय निरूपण करेंगे और उसके बाद में दोनों समीकरणों को किसी एक बीजगणितीय विधि से हल कर लीजिएगा बच्चों। X तथा y के मान आ जाएंगे तो यही नहीं छोड़ना है, पूरा लिखना है। अतः दोनों मित्रों की संपत्तियां 40 व 170। फिर देखते हैं बच्चों अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या तीन। एक रेलगाड़ी कुछ दूरी समान चाल से तय करती है। यदि रेलगाड़ी 10 किलोमीटर प्रति घंटा अधिक तेज चलती होती तो उसे नियत समय से दो घंटे कम लगते, और यदि रेलगाड़ी 10 किलोमीटर प्रति घंटा धीमी चलती होती तो उसे नियत समय से तीन घंटे अधिक लगते। रेलगाड़ी द्वारा तय की गई दूरी ज्ञात कीजिए। तो यहाँ बात हो रही है कुछ दूरी की और एक नियत चाल की। तो यहाँ हम क्या करेंगे बच्चों, देखिए लिखेंगे हल के अंदर, सर्वप्रथम लिख लेंगे माना कि माना कि रेलगाड़ी रेलगाड़ी की नियत चाल नियत चाल बराबर x, x किसमें, किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है, तथा नियत समय नियत समय नियत समय हो जाएगा y घंटे, y घंटे। अतः अभिष्ट दूरी जो हमें दूरी निकालनी है, दूरी होती है चाल गुणा समय, x गुणा y kilometre में आएगी, एक्स वाई किलोमीटर। अब देखिए प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार अगर ये दूरी x गुणा y वो किस चाल से चले, वो चले x plus दस किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से, तो कितना समय लगता है? नियत समय से दो घंटे कम, नियत समय से दो घंटे कम। यहाँ से, यहाँ से आपको मिल जाएगा x गुणा y बराबर x plus दस गुणा y minus दो। यहाँ से x गुणा y बराबर एक्स वाई माइनस दो एक्स प्लस दस वाई माइनस बीस, और ये एक्स वाई से एक्स वाई कट गया और ये आ जाएगा दो एक्स माइनस दस वाई प्लस बीस बराबर जीरो। दो उभयनिष्ठ ले लीजिए, दो उभयनिष्ठ ले लीजिए तो ये हो जाएगा x minus पाँच वाई प्लस प्लस बच्चों दस बराबर जीरो, समीकरण संख्या एक। तथा अगर ये दूरी एक्स वाई वो किस रफ्तार से चले, 10 किलोमीटर प्रति घंटा कम चले, अर्थात x minus दस किलोमीटर की रफ्तार से चले, तब ये समय लगता है नियत समय से तीन घंटे ज़्यादा। ऐसा ही कहा गया है ना, 10 किलोमीटर प्रति घंटा धीमी चले तो तीन घंटे अधिक लगते हैं, अर्थात नियत समय जो y हमने माना है उससे तीन घंटे ज़्यादा लगेंगे। तो यहाँ से x गुणा y बराबर आ जाएगा एक्स वाई प्लस तीन एक्स, तीन को x से गुणा करेंगे, माइनस दस को गुणा करेंगे तो माइनस दस वाई माइनस तीस। इस x minus दस को इधर ले जाके गुणा कर दीजिए, आपके पास आ जाएगा, देखिए एक्स वाई से एक्स वाई कट गया, आ जाएगा तीन एक्स माइनस दस वाई माइनस तीस बराबर जीरो, समीकरण संख्या दो। अगर आप समीकरण एक और दो को ध्यान से देखें तो समीकरण एक को दो से गुणा करके अगर इसमें से घटा लेंगे तो y विलोपित हो जाएगा। विलोपन विधि से हल करूंगा दोनों समीकरणों को बच्चों। तो देखिए समीकरण एक गुणा दो माइनस समीकरण दो से आपको मिल जाएगा, दो से गुणा कीजिए, दो एक्स माइनस दस वाई प्लस बीस बराबर जीरो, और ये है तीन एक्स माइनस दस वाई माइनस तीस बराबर जीरो।
ये माइनस, ये प्लस ये प्लस, घटाने के लिए चिन्ह चेंज करेंगे ना, ये आ जाएगा माइनस एक्स, ये कैंसिल हो गया और ये आ जाएगा प्लस पचास बराबर में ज़ीरो। यहाँ से बच्चों x बराबर मिल गया है पचास, x बराबर आ गया है पचास। X का मान समीकरण समीकरण एक में रखने पर रखने पर समीकरण एक क्या था बच्चों, देखिए x माइनस पाँच वाई प्लस दस बराबर जीरो, x माइनस पाँच वाई प्लस दस बराबर जीरो, यहाँ से पाँच वाई बराबर आ जाएगा साठ और y बराबर आ जाएगा बारह, y बराबर आ जाएगा बारह। अतः अतः अभिष्ट दूरी अभिष्ट दूरी कितनी हो जाएगी बच्चों, x गुणा y, x गुणा y अर्थात 600 किलोमीटर। कितना? 600 किलोमीटर। अभिष्ट दूरी कितनी हो जाएगी? 600 किलोमीटर। देखिए बच्चों इस प्रकार से हल कर लेंगे। प्रश्नावली 3.7 की प्रश्न संख्या तीन को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। सबसे पहले हम नियत चाल और नियत समय मानेंगे। दूरी का सूत्र क्या होता है? चाल गुणा समय एक्स गुणा वाई। फिर अलग अलग चालों के लिए समय निकाल लेंगे। एक्स वाई दूरी है, एक्स प्लस दस चाल है तो समय वाई माइनस दो। एक्स वाई दूरी है, एक्स माइनस दस चाल है तो समय वाई प्लस तीन। यहाँ से एक समीकरण, दोनों समीकरणों को हल करेंगे। एक्स का मान पचास, वाई का मान बारह। अतः नियत दूरी, नियत चाल तो हो गई पचास किलोमीटर प्रति घंटा, नियत समय हो गया बारह और दूरी जो आपसे पूछी गई थी वो जाएगी चाल गुणा समय पचास गुणा बारह, छः सौ किलोमीटर बच्चों। ठीक है, बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। देखिए प्रश्न संख्या चार, एक कक्षा के विद्यार्थियों को पंक्तियों में खड़ा होना है। यदि यदि पंक्ति में तीन विद्यार्थी अधिक होते तो एक पंक्ति कम होती, अर्थात तीन तीन विद्यार्थी और अगर प्रत्येक पंक्ति में खड़े कर दिए जाते तो एक पंक्ति कम बनानी पड़ती। यदि यदि पंक्ति में तीन विद्यार्थी कम होते तो दो पंक्तियां अधिक बनती, तो दो पंक्तियां अधिक बनती। कक्षा में विद्यार्थियों की संख्या ज्ञात कीजिए। आइए बच्चों हल करते हैं। देखिए हल में हम सर्वप्रथम मान लेंगे पंक्तियों की संख्या और प्रत्येक पंक्ति में विद्यार्थियों की संख्या। तो लिखेंगे माना कि माना कि पंक्तियों की संख्या, पंक्तियों की संख्या बराबर x तथा प्रत्येक प्रत्येक पंक्ति में, प्रत्येक पंक्ति में विद्यार्थियों विद्यार्थियों की की संख्या वो बराबर है y के। यानी कि x पंक्तियां हैं और हर पंक्ति में y y विद्यार्थी हैं। अतः अतः कुल विद्यार्थी, कक्षा में कुल विद्यार्थी कितनी हो जाए, हो जाएंगे? कुल विद्यार्थी हो जाएंगे x गुणा y। भाई पंक्तियों की संख्या को प्रत्येक पंक्ति में विद्यार्थियों की संख्या से गुणा कर लेंगे तो हमारे पास कुल विद्यार्थी आ जाएंगे। कैसे? जैसे मान लो तीन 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 लोगों की दो लाइनें हैं तो कुल कितने हैं? तीन गुणा दो। तीन तीन लोगों की तीन लाइनें हैं तो कुल कितने हो जाएंगे? नौ। तो पंक्तियों की संख्या को विद्यार्थी प्रत्येक पंक्ति में विद्यार्थियों की संख्या से गुणा करने पर कक्षा में कुल विद्यार्थी आ जाएंगे। अब देखिए प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार देखिए बच्चों, अगर मैं क्या करूं, प्रत्येक पंक्तियों में विद्यार्थियों की संख्या तीन अधिक कर दूं, तब तब पंक्तियों की संख्या कितनी रह जाती है? एक कम हो जाती है, x माइनस एक पंक्तियां होंगी। ये भी कुल विद्यार्थियों के बराबर होगा। ठीक है, यहां से हल कर लेंगे आप तो x गुणा y माइनस वाई प्लस तीन एक्स माइनस तीन बराबर एक्स वाई, ये आ जाएगा तीन x माइनस वाई माइनस तीन बराबर जीरो, समीकरण संख्या एक। तथा अगर हम क्या करें, प्रत्येक पंक्ति में तीन विद्यार्थी कम ले तो पंक्तियों की संख्या x प्लस दो हो जाती है, जो कि कुल विद्यार्थियों के बराबर होगा। पंक्तियों की संख्या गुणा पंक्तियों की संख्या गुणा विद्यार्थियों की संख्या प्रत्येक पंक्ति में गुणा करेंगे तो कुल विद्यार्थी x गुणा y के बराबर आएगा। यहाँ से देखिए x गुणा y प्लस दो वाई माइनस तीन एक्स माइनस छः बराबर एक्स वाई, और ये आपके पास आ जाएगा तीन एक्स माइनस दो वाई प्लस छः बराबर जीरो। समीकरण संख्या दो।
देखिए, मैं लगा रहा हूं विलोपन विधि, विलोपन विधि, विलोपन विधि से हल कर लूंगा। द्विचर रैखिक समीकरण युग्म हमें प्राप्त हुआ है। पहला समीकरण है तीन एक्स माइनस वाई माइनस तीन बराबर जीरो, तीन एक्स माइनस वाई माइनस तीन बराबर जीरो, तीन एक्स माइनस वाई माइनस तीन बराबर जीरो। दूसरा समीकरण है तीन एक्स माइनस दो वाई प्लस छः बराबर जीरो। एक्स के गुणांक बराबर है, चिन्ह समान है, इसलिए घटा लेंगे। यह हो गया कैंसिल, दो वाई में से एक वाई गया वाई, माइनस तीन माइनस छः माइनस नौ बराबर जीरो। वाई का मान आ गया है नौ। वाई के इस मान को किसी भी समीकरण में रखकर x का मान प्राप्त कर लेंगे। तो लिखेंगे y का मान समीकरण एक में रखने पर, समीकरण एक में रख दीजिए। समीकरण एक क्या है, तीन एक्स माइनस वाई माइनस तीन बराबर जीरो, तीन x minus minus y minus तीन बराबर जीरो, तीन एक्स माइनस वाई का मान कितना है, वाई का मान है नौ, माइनस तीन बराबर जीरो। यहाँ से तीन एक्स बराबर बारह और एक्स बराबर आ जाएगा चार। अतः अतः पंक्तियों की संख्या तो कितनी है, चार। चार पंक्तियां हैं, हर पंक्ति में कितने विद्यार्थी हैं, नौ। कुल विद्यार्थी कितने हो जाएंगे, नौ चौक छत्तीस। तो लिख देंगे अतः कक्षा में विद्यार्थियों की संख्या, विद्यार्थियों की संख्या बराबर नौ गुणा चार अर्थात छत्तीस। कितने, छत्तीस विद्यार्थी हैं कुल। इस प्रकार से आप प्रश्न संख्या चार को हल कर लेंगे। फिर बढ़ते हैं आगे, इस प्रश्न के बाद देखते हैं हम प्रश्न संख्या पाँच। प्रश्नावली तीन पॉइंट सात का प्रश्न संख्या पाँच। देखिए बच्चों, एक त्रिभुज एबीसी में कोण सी बराबर है तीन गुणा कोण बी बराबर है दो गुणा कोण ए प्लस कोण बी। त्रिभुज के तीनों कोण ज्ञात कीजिए। देखिए हल में हम लिख लेंगे, क्योंकि त्रिभुज ए बी सी के आंतरिक आंतरिक कोणों का योग, कोणों का योगफल योगफल बराबर होता है 180 डिग्री के। इसलिए कोण ए प्लस कोण बी प्लस कोण सी बराबर 180 डिग्री। यहाँ देखिए कोण ए प्लस कोण बी, कोण ए प्लस कोण बी, कोण ए प्लस कोण बी, तो कोण ए प्लस कोण बी का मान निकाल लीजिए, आ जाएगा 180 डिग्री माइनस कोण सी। समीकरण संख्या एक।
फिर देखिए, क्योंकि कोण सी बराबर है दो गुणा कोण ए प्लस कोण बी के, कैसे हमें ये दिया है, दिया है ना, कोण सी बराबर दो गुणा कोण ए प्लस कोण बी, तो कोण ए प्लस कोण बी का मान यहाँ रख दीजिए, कोण सी बराबर हो जाएगा दो गुणा 180 डिग्री माइनस कोण सी। ये दो को अंदर गुणा करेंगे तो यह जाएगा कोण सी बराबर 360 डिग्री माइनस दो गुणा कोण सी, और यहाँ से कोण सी का मान आ जाएगा 120 डिग्री। कैसे? ये दो गुणा कोण सी इधर आके जुड़ जाएगा, तीन गुणा कोण सी हो जाएगा, तीन का भाग 360 में लगाएंगे तो कोण सी बराबर आ जाएगा प्यारे बच्चों 120 डिग्री। अब अब देखिए, क्योंकि कोण सी बराबर है तीन गुणा कोण बी, कोण सी किसके बराबर है, तीन गुणा कोण बी के, इसलिए यहां से 120 डिग्री बराबर आ जाएगा तीन गुणा कोण बी, और कोण बी बराबर आ जाएगा 40 डिग्री। ठीक है, पुनः हमें पता है क्योंकि कोण ए प्लस कोण बी प्लस कोण सी बराबर 180 डिग्री, यहाँ से कोण ए प्लस कोण बी 40 डिग्री प्लस 120 डिग्री बराबर 180 डिग्री, कोण ए बराबर आ जाएगा 20 डिग्री। अतः हमें त्रिभुज के कोण ज्ञात करने थे, ए बराबर आ गया 20 डिग्री, कोण बी बराबर आ जाएगा 40 डिग्री और कोण सी बराबर आ जाएगा 120 डिग्री। ये हमारा हो जाएगा अभिष्ट उत्तर। इस प्रकार से हल कर लेंगे प्रश्न संख्या पांच को। फिर देखिए आगे प्रश्न संख्या छह, समीकरण दिए गए हैं आपको पांच एक्स माइनस वाई बराबर पाँच और तीन एक्स माइनस वाई बराबर तीन के ग्राफ आपको खींचने हैं। इन रेखाओं और वाई अक्ष से बने त्रिभुज के शीर्षों के निर्देशांक ज्ञात करने हैं। इस प्रकार बने त्रिभुज के क्षेत्रफल का परिकलन भी हमें करना है। तो पहले ग्राफ खींचेंगे और हमें पता है ग्राफ खींचने के लिए जो समीकरण युग्म दी गई है पहले उसके हल ज्ञात करेंगे कम से कम दो दो। तो देखिए समीकरण युग्म जो दी गई है वो है पाँच एक्स माइनस वाई बराबर पाँच, ये समीकरण संख्या एक। दूसरी समीकरण है तीन एक्स माइनस वाई बराबर तीन, समीकरण संख्या दो। समीकरण एक और दो के लिए हल सारणी ज्ञात करेंगे, लिखेंगे समीकरण एक के लिए हल सारणी हल सारणी। तो समीकरण एक के लिए हल सारणी इस प्रकार से बना लेंगे। यहाँ x के मान, इधर y के मान। देखिए, x की जगह ज़ीरो रखेंगे, y की जगह आ जाएगा माइनस पाँच, x की जगह ज़ीरो, y की जगह माइनस पाँच, y की जगह ज़ीरो रखेंगे, y की जगह ज़ीरो रखेंगे तो x की जगह आ जाएगा एक। फिर समीकरण दो के लिए, दो के लिए हल सारणी हल सारणी तैयार करना बच्चों मैंने आपको सिखाया है कई बार, आसानी से आप ज्ञात कर सकते हैं। एक बार x की जगह ज़ीरो, एक बार y की जगह ज़ीरो। अब देखिए इसमें इसमें समीकरण दो में x की जगह ज़ीरो रख के देखिए, x की जगह ज़ीरो रख के देखिए, y बराबर आ जाएगा माइनस तीन, y बराबर आ जाएगा माइनस तीन, y की जगह ज़ीरो रखेंगे, x बराबर आ जाएगा एक, x बराबर आ जाएगा एक। ठीक है, तो इस तरीके से हल सारणी तैयार कर लेंगे और उसके पश्चात हम क्या करेंगे, ग्राफ बनाएँगे दोनों समीकरणों का। देखिए ग्राफ पेपर ले लीजिए, इस पर बना लीजिए एक्स अक्ष और वाई अक्ष। ठीक है, तो देखिए ये वाई अक्ष और ये एक्स अक्ष। एक्स अक्ष को क्या बोलते हैं, X O X dash, Y अक्ष को वाई ओ वाई डैश। ये हो गया आपके पास दोनों का प्रतिच्छेद बिंदु, मूल बिंदु ओ। अब प्रत्येक समीकरण के जो दो दो हल आपने निकाले हैं उनको दिखाइए ग्राफ पेपर पे। जीरो कोमा माइनस पाँच, एक्स पे जीरो, वाई पे माइनस पाँच, एक्स पे जीरो, वाई पे माइनस पाँच, एक दो तीन चार पाँच, ये हो गया जीरो कोमा माइनस पाँच। दूसरा बिंदु क्या है, एक कोमा जीरो, ये रहा एक कोमा जीरो। दोनों को मिला दीजिए, दोनों को मिला दीजिए और सरल रेखा प्राप्त कर लीजिए समीकरण एक द्वारा निरूपित। ये वो सरल रेखा है जो समीकरण एक द्वारा निरूपित है, समीकरण एक द्वारा निरूपित सरल रेखा। ठीक है, इसी प्रकार से समीकरण दो द्वारा निरूपित रेखा भी जीरो कोमा माइनस तीन, ये रहा जीरो कोमा माइनस तीन वाला बिंदु, ज़ीरो कोमा माइनस तीन और एक कोमा ज़ीरो आपने ऑलरेडी दिखा रखा है। दोनों को मिला दीजिए और सरल रेखा प्राप्त कर लीजिए। ये समीकरण दो द्वारा निरूपित रेखा। फिर आपसे क्या कहा गया था? फिर आपसे कहा गया था बच्चों, इन रेखाओं और वाई एक्स से बने त्रिभुज के शीर्षों के निर्देशांक याद कीजिए। तो इन रेखाओं और वाई एक्स से जो त्रिभुज बन रहा है उसको देखिए, ये वो त्रिभुज है, मैं यहाँ इसको छायांकित कर देता हूँ। ये वो त्रिभुज है और इस त्रिभुज के निर्देशांक हमें ज्ञात करने हैं और और फिर हमें इसके क्षेत्रफल का भी परिकलन करना है। तो देखिए लिखेंगे अभिष्ट अभिष्ट त्रिभुज के त्रिभुज के शीर्षों के निर्देशांक निर्देशांक क्या क्या हो जाएंगे बच्चों। देखिए ग्राफ में एक शीर्ष तो है एक कोमा जीरो पर, एक आपके पास है जीरो कोमा माइनस तीन पर और एक है जीरो कोमा माइनस पाँच पर। तथा तथा क्षेत्रफल क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे, एक बटा दो गुणा आधार गुणा ऊंचाई से। आधार ले लीजिए आप, इसको देखिए ये हो जाएगा आधार ये वाला, तो माइनस तीन से माइनस पाँच के बीच की दूरी कितनी होती है, दो। ऊंचाई सम्मुख शीर्ष से डाला गया लंब, ये ऊंचाई कितनी है, एक, ऊंचाई है एक, तो एक वर्ग इकाई आपके पास क्या आ जाएगा, अभिष्ट क्षेत्रफल आ जाएगा। इस प्रकार से आप हल कर सकते हैं प्रश्न संख्या छः को। समीकरण जो दी गई है उसके लिए आप हल सारणी बनाएंगे, ग्राफ में दिखाएंगे, सरल रेखा युग्म प्राप्त कर लेंगे। फिर वाई एक्स, वाई एक्स और इन रेखाओं से जो त्रिभुज बना है उसको देखिए, उसके शीर्षों के निर्देशांक ग्राफ से देख के लिख दीजिए। क्षेत्रफल के लिए एक बटा दो आधार गुणा ऊंचाई, वाई एक्स पर जहां बिंदु मिल रहे हैं यहाँ से आप आधार निकाल लीजिए, ऊंचाई हो जाएगी एक, एक बटा दो गुणा आधार गुणा ऊंचाई से आप निकाल लेंगे अभिष्ट क्षेत्रफल। ठीक है बच्चों, बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। देखिए प्रश्न संख्या सात, निम्न रेखिक समीकरणों के युग्मों को हल कीजिए। कुछ रेखिक समीकरण आपको दिए गए हैं, उनको क्या करना है, हल करना है। देखिए प्रश्न संख्या सात का भाग एक, इसमें जो समीकरण युग्म आपको दी गई है वो है p x plus q y बराबर p minus Q और q x minus p y बराबर p plus Q. किसी भी एक विधि से आप हल कर सकते हैं। तो हल में आप सबसे पहले क्या लिखेंगे, जो समीकरण युग्म दी गई है उसे।
P X plus Q Y बराबर पी माइनस क्यू, समीकरण संख्या एक। फिर Q X minus P Y बराबर पी प्लस क्यू, समीकरण संख्या दो। मैं हल कर रहा हूं इसे वज्र गुणन विधि से, और वज्र गुणन विधि में हम क्या करते हैं, वज्र गुणन विधि में हम करते हैं A one B one C one A two B two C two के मान ज्ञात। तो यहां पर देखिए लिखेंगे दिए गए दिए गए समीकरण समीकरण युग्म की युग्म की तुलना युग्म की तुलना A one X plus B one Y plus C one बराबर zero, A two X plus B two Y plus C two बराबर ज़ीरो से करने पर, तुलना करने पर देखिए हमें A one B one C one A two B two C two के मान प्राप्त हो जाएंगे। तो ए वन बराबर तो आपके पास आ जाएगा पी, बी वन बराबर आ जाएगा क्यू और सी वन बराबर आ जाएगा minus P plus Q. Minus P इसको इधर लेके आएंगे तो माइनस का पी हो जाएगा, प्लस का क्यू हो जाएगा। A two B two C two के मान हो जाएंगे तथा ए टू का मान हो जाएगा क्यू, बी टू का मान हो जाएगा माइनस पी और सी टू का मान हो जाएगा माइनस पी माइनस क्यू। देखिए A two B two C two के मान Q minus P minus P minus Q, इधर लाके सोचिए। फिर हम लगाएंगे सूत्र, वज्र गुणन विधि का सूत्र क्या है बच्चों, x बटे B one C two minus B two C one बराबर y बटे C one A two minus C two A one बराबर एक बटे A one B two minus A two B one. यहाँ पर A one B one C one A two B two C two के मान रखेंगे तो हमें मिलेगा x बटे B one C two B one C two, Q को गुणा कीजिए माइनस पी माइनस क्यू से तो आपके पास आएगा minus P Q minus Q square. ये सूत्र वाला minus B two C one minus P को उससे गुणा करेंगे तो आपके पास आ जाएगा प्लस का P square minus P Q.
बराबर y बटे C one A two, C one को ए टू से गुणा कीजिए, q को गुणा कीजिए उससे तो आ जाएगा minus P Q plus Q square, ये सूत्र वाला माइनस, फिर C two A one, C two A one, तो ये आ जाएगा minus P square minus P Q बराबर एक बटे A one B two, A one B two minus P square minus A two A two B one Q square. इतनी बात समझ में आई। फिर देखिए थोड़ा और कैलकुलेट कीजिए इसको, x बटे माइनस का पी क्यू, ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, इसलिए माइनस का पी क्यू ये पी क्यू कट जाएगा, यहाँ बचेगा minus Q square minus P square, यहाँ बचेगा आपके पास y बटे y बटे Q square plus P square, minus minus plus हो जाएगा और ये प्लस का पी क्यू इस माइनस के पी क्यू से कैंसिल हो जाएगा। इधर माइनस उभयनिष्ठ ले लीजिए तो ये बच जाएगा आपके पास P square plus Q square. अब पहले और तीसरे को बराबर कर दीजिए, दूसरे और तीसरे को बराबर कर दीजिए, x तथा y के मान ज्ञात कर लीजिए। देखिए x बटे यहाँ पर माइनस उभयनिष्ठ लेंगे तो माइनस में q square plus P square बराबर एक बटे माइनस में P square plus Q square, तो यहाँ से x बराबर आ जाएगा एक, x बराबर कितना आ जाएगा एक, तथा तथा y बटे है p square plus Q square बराबर एक बटे है माइनस में p square plus Q square, तो यहाँ से y का मान आ जाएगा माइनस एक, y का मान कितना आ जाएगा माइनस एक आ जाएगा बच्चों। इस तरीके से हल कर सकते हैं हम प्रश्न संख्या सात के भाग एक को वज्र गुणन विधि का प्रयोग करके। आसान बन जाता है बच्चों इस प्रश्न के लिए वज्र गुणन विधि का प्रयोग करना। फिर देखिए आगे लिख लीजिएगा इसको। देखिए प्रश्न संख्या सात का भाग दो, इसमें हमें समीकरण युग्म दी गई है a x plus b y बराबर c, b x plus a y बराबर एक प्लस सी। तो हल में पहले हम दी गई समीकरण युग्म को लिख लेते हैं, a x plus b y बराबर c, b x plus a y बराबर एक प्लस सी। ये समीकरण संख्या एक, ये समीकरण संख्या दो। किसी भी एक विधि से हल कर सकते हैं, मैं हल करूंगा इसको विलोपन विधि से। देखिए विलोपन विधि में हम क्या करते हैं, किसी भी एक चर के गुणांक को बराबर करते हैं और फिर जोड़ घटाकर उसको विलोपित कर लेते हैं। तो अगर आपको x का गुणांक बराबर करना है तो समीकरण एक को b से और समीकरण दो को a से गुणा करना पड़ेगा। Y के गुणांक करने बराबर करने हैं तो समीकरण एक को a से और समीकरण दो को b से गुणा करना पड़ेगा। यहां मैं कर रहा हूं, देखो x के गुणांक बराबर, उसके लिए समीकरण एक गुणा b से, एक को b से गुणा करोगे तो आपके पास आएगा A B x plus B square Y बराबर बी सी। समीकरण तीन के रूप में बदल जाएगा समीकरण एक बी से गुणा करने पर, तथा समीकरण दो को मैं दो को मैं गुणा कर रहा हूं ए से, तो ए से गुणा करने पे आपको मिलेगा A B X plus A square Y बराबर ए प्लस ए सी। ये समीकरण संख्या चार। क्या x के गुणांक बराबर हो गए? चिन्ह भी समान है इसलिए क्या कर लेंगे, घटा लेंगे। तो देखिए लिखेंगे समीकरण तीन माइनस समीकरण चार से, तीन है आपके पास A B X plus B square Y, B square Y बराबर बी सी, और यहाँ पर चार है A B X plus A square Y बराबर बराबर A plus A C, A plus A C. घटाएंगे तो चिन्ह चेंज होंगे, ये माइनस ए माइनस ए माइनस, ये हो गया कैंसिल। यहाँ y उभयनिष्ठ आने के बाद में B square minus A square, ये y कॉमन, यहाँ बच जाएगा B C minus A minus A C. देखिए ए सी का भी तो चिन्ह चेंज करेंगे तो ए का चिन्ह माइनस का और ए सी का भी चिन्ह किसका, माइनस का। यहाँ से y बराबर आ जाएगा a plus A C minus B C बटे A square minus B square. कैसे, ध्यान दीजिएगा बच्चों, मैंने इसमें से भी माइनस उभयनिष्ठ ले लिया और इसमें से भी माइनस उभयनिष्ठ ले लिया, माइनस से माइनस क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा और y का मान ये आ जाएगा। अब हम क्या करेंगे, y के इस मान को समीकरण एक, दो, तीन या चार में से किसी में भी रख देंगे और फिर x का मान प्राप्त कर लेंगे। तो हम लिख रहे हैं y का मान समीकरण समीकरण एक में रखने पर, ठीक है ना। तो एक समीकरण एक लिख लीजिए, समीकरण एक है A X plus B Y बराबर C, A X plus B Y बराबर सी। यहाँ हम क्या करेंगे, y का मान रख देंगे। तो देखिए ये बन जाएगा आपके पास A X plus B Y के स्थान पर, y के स्थान पर y का मान A plus A C, A plus A C minus B C बटे A square minus B square बराबर में कितना है बच्चों, सी, बराबर में कितना है सी। यही मान रखा है मैंने। बी को अंदर गुणा कर दीजिए, ये हो जाएगा ए एक्स प्लस बी को जब आप अंदर गुणा करोगे तो A B plus A B C minus B square C बटे A square minus B square बराबर में कितना सी। सारी समीकरण को A square minus B square से गुणा कर दीजिए, A square minus B square गुणा ए एक्स प्लस इसको गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा A B plus A B C minus B square C बराबर C A square minus B square. ये बात समझ में आई बच्चों आपको? मैंने पूरी समीकरण को इस हर A square minus B square से गुणा कर दिया है। तो आपके पास बचेगा देखो A square minus B square गुणा ए एक्स बराबर ए बी, यहाँ पहले कौन है A square C minus B square C, इधर से इधर से गया, जो ये प्लस का माइनस का बी स्क्वायर सी था वो प्लस का बी स्क्वायर सी हो गया, ये माइनस का ए बी सी हो गया और ये माइनस का ए बी हो गया। ये दोनों पद कैंसिल हो गए। यहाँ पर देखिए A square minus B square गुणा ए एक्स बराबर आपके पास आ गया ये और ये, इनमें से सब में से ए कॉमन आ जाएगा तो A C minus B C minus B, A से ये ए कट गया और एक्स का मान आ जाएगा A C minus B C minus B बटे A square minus B square, ये हो जाएगा एक्स का मान। इस प्रकार से हल कर लेंगे हम प्रश्न संख्या सात के भाग दो को विलोपन विधि का प्रयोग करके। लेकिन अगर बच्चों आप इसमें भी वज्र गुणन विधि का प्रयोग करेंगे तो ये ज़्यादा आसान बनेगा। फिलहाल विलोपन विधि से मैंने आपको बताया है तो आप इसको हल कर लेंगे विलोपन विधि का प्रयोग करके भी। वज्र गुणन विधि या प्रतिस्थापन विधि भी आप इसमें लगा सकते हैं। एक्स तथा वाई के मान इस प्रकार आपको मिलेंगे। फिर देखिए अगला प्रश्न संख्या सात का भाग तीन। यहाँ पर दी गई समीकरण युग्म को लिखिए पहले।
दी गई समीकरण युग्म है x बटे ए माइनस वाई बटे बी बराबर ज़ीरो। समीकरण संख्या एक, a x plus b y बराबर a square plus b square, समीकरण संख्या दो। किस विधि से हल करूँगा बच्चों इसको मैं? पहले भाग को हमने हल किया वज्र गुणन विधि से, फिर विलोपन विधि से। आइए अब दोहराते हैं हम प्रतिस्थापन विधि को भी। अलग अलग विधियों से करने का एक ही उद्देश्य है बच्चों, ताकि सारी विधियाँ जो भी मैंने आपको सिखाई उनका मैं रिवीजन करवा सकूँ, रिवीजन भी करवा सकूँ। इस प्रश्न में आप स्वतंत्र हैं किसी भी एक विधि का चयन करने के लिए। आपको जो विधि अच्छी लगती है, जिस विधि में आप सहूलियत महसूस करते हैं, आसानी महसूस करते हैं, आप उस विधि से हल कीजिएगा। यहाँ मैं सिर्फ रिवीजन के उद्देश्य से अलग अलग विधियों का प्रयोग करता हूँ बच्चों। हमने देख ली वज्रगुणन विधि, विलोपन विधि, अब देख रहे हैं प्रतिस्थापन विधि। इस विधि में क्या करते हैं हम, किसी भी एक समीकरण से एक चर का मान निकाल कर दूसरे समीकरण में रख देते हैं। तो देखिए समीकरण एक से, समीकरण एक से x बटे ए बराबर हो जाएगा y बटे बी। ये माइनस का y बटे बी ज़ीरो में जुड़ जाएगा तो प्लस का y बटे बी हो जाएगा, और यहाँ से x का मान आ जाएगा ए वाई बटे बी। अब इस x के मान को समीकरण एक से जो प्राप्त हुआ है उसे समीकरण दो में रख देंगे, तो लिखेंगे x का मान समीकरण दो में रखने पर, समीकरण दो देखिए, a x plus b y बराबर a square plus b square. ठीक है, x का मान रख दीजिए, ए एक्स का मान है, x का मान है ए वाई बटे बी, एक्स का मान क्या है ए वाई बटे बी प्लस बी वाई बराबर a square plus b square. देखिए ये आपके पास बन जाएगा ए स्क्वायर वाई बटे बी प्लस बी वाई बटे एक लगा लूं बराबर a square plus b square, इसके भी बटे में एक लगा लीजिए। हरों का लेसे क्या आएगा बी। पूरी समीकरण को जब आप बी से गुणा करेंगे तो आपको मिल जाएगा a square y plus b square y बराबर a square plus b square.
Y उभयनिष्ठ ले लीजिए, ये हो जाएगा a square plus b square. क्या हमें इसे भी b से गुणा करना था? तो ये लो b से गुणा कर दिया, ठीक है। B से गुणा करना था ना पूरे समीकरण को, तो ये पद भी b से गुणा होगा। तो यहाँ पर यहाँ पर है a square plus b square गुणा b, ये कैंसिल हो गया और y का मान आ गया है कितना? B। Y का मान कितना आ गया है? B। Y के इस मान को समीकरण एक में रख देंगे और x का मान प्राप्त कर लेंगे। देखिए y का मान समीकरण एक में रखने पर हमें मिलेगा x बटे a माइनस y की जगह b बटे b बराबर a ज़ीरो बराबर ज़ीरो बराबर ज़ीरो था ना बच्चों। देखिए x बटे a माइनस y की जगह b, b बटे b बराबर ज़ीरो। अब देखिए आगे b से b कैंसिल हो गया, एक आ गया, ये एक उधर जाके जुड़ जाएगा तो x बटे a बराबर एक और यहाँ से x का मान आ जाएगा a। अतः हम लिख देंगे अभिष्ट अभिष्ट हल, अभिष्ट हल हो जाएंगे x बराबर a और y बराबर b, x बराबर a और y बराबर b। फिर देखिए बच्चों अगला प्रश्न संख्या सात का भाग चार, यहां पर समीकरण जो युग्म दी गई है उसे देखिए और लिख लीजिए a minus b x plus a plus b y बराबर a square minus two A B minus B square. समीकरण संख्या एक। समीकरण संख्या दो देखिए, a प्लस बी गुणा x प्लस वाई बराबर a square plus B square. इसको हम इस प्रकार से लिख सकते हैं, देखो ए बी से गुणा करेंगे, ए प्लस बी से अंदर गुणा करेंगे तो a plus b x plus a plus b y बराबर a square plus b square. समीकरण संख्या दो। तो जो दूसरी समीकरण दी गई थी उसको हमने इस रूप में लिख लिया है a प्लस बी को अंदर गुणा करके। अब ध्यान से देखिए, y का गुणांक दोनों समीकरणों में बराबर है। कौन सी विधि लगाएंगे? बिल्कुल विलोपन विधि। तो हम क्या करने वाले हैं, विलोपन विधि का प्रयोग करने वाले हैं। और क्योंकि चिन्ह समान है इसलिए हम समीकरणों को घटा देंगे। देखिए समीकरण एक माइनस समीकरण दो से। समीकरण एक को लिख लीजिए, a minus b x, a minus b x, ध्यान से लिखिएगा, plus a plus b y बराबर a square minus two a b minus b square है क्या। समीकरण एक को लिख लिया, दो को घटाना है, दो को नीचे लिख लेंगे तो ये हो जाएगा a plus b x plus a plus b y बराबर a square plus b square. ठीक है, बी स्क्वायर के नीचे बी स्क्वायर लिख दिया। घटाने पे चिन्ह चेंज होते हैं, हम सभी को पता है। देखिए ये तो हो गया कैंसिल, ये बन जाएगा आपके पास a minus b minus a minus b x बराबर बराबर ये भी कैंसिल हो गया और ये हो गया माइनस का टू ए बी माइनस का टू ए बी माइनस का टू बी स्क्वायर प्लस का ए प्लस का ए माइनस का a cancel minus b minus b minus two b x बराबर माइनस टू बी, इसमें से उभयनिष्ठ आ गया ए प्लस बी बच गया। माइनस टू बी से minus two b cancel, x का मान क्या आ गया ए प्लस बी, एक्स का मान क्या आ जाएगा ए प्लस बी। एक्स के इस मान को हम किसी भी समीकरण में रखकर y का मान प्राप्त कर लेंगे। x का मान आया है आपके पास a plus B, तो देखिए x का मान समीकरण एक में रखने पर, समीकरण एक क्या था a minus b x, x की जगह a plus b plus a plus b y बराबर था a square minus two a b minus b square. इसकी शकल मिलाइए बच्चों, शकल मिलाइए। क्या आपको सर्वसमी का याद है a plus b a minus b वाली क्या होता है गुणनफल a square minus b square. तो इन दोनों को गुणा करेंगे तो a square minus b square आपको मिलेगा, प्लस में ए प्लस बी वाई बराबर a square minus two a b minus b square. ये माइनस बी स्क्वायर से minus b square plus a square से प्लस ए स्क्वायर कैंसिल हो गया और y का मान आ जाएगा माइनस टू ए बी बटे ए प्लस बी, ये y का मान हो गया। और x का मान क्या था a plus B. इस प्रकार से हम क्या कर लेंगे, इस भाग को भी हल कर लेंगे प्रश्न संख्या सात के। उम्मीद करता हूं अच्छे से समझ में आ गया है। देखिए अब आगे प्रश्न संख्या सात का भाग पांच, इसमें देखिए बच्चों समीकरण युग्म जो दी गई है उसे लिख लेते हैं।
हल में सर्वप्रथम वही समीकरण युग्म लिखेंगे जो आपको दी गई है, एक सौ बावन एक्स माइनस तीन सौ अठहत्तर वाई बराबर माइनस चौहत्तर। ये है माइनस का तीन सौ अठहत्तर एक्स प्लस एक सौ बावन वाई, एक सौ बावन वाई बराबर माइनस छः सौ चार। ये एक सौ बावन है प्यारे बच्चों, एक सौ बावन वाई बराबर माइनस छः सौ चार। समीकरण संख्या एक, समीकरण समीकरण संख्या एक और समीकरण संख्या दो को ध्यान से देखेंगे तो आपको मिलेगा x तथा y के गुणांक परस्पर बदले हुए हैं और संख्याएं बड़ी बड़ी हैं। तो इस प्रश्न को हल करने के लिए हमें लगानी पड़ेगी एक ट्रिक, और वो ट्रिक क्या है बच्चों, इन दोनों समीकरणों को एक बार जोड़ेंगे और एक बार घटाएंगे। आइए पहले जोड़ लेते हैं। समीकरण संख्या एक प्लस समीकरण संख्या दो से जोड़िए। एक सौ बावन में माइनस तीन सौ अठहत्तर जोड़ोगे तो माइनस में दो सौ छब्बीस आएगा। ये हो गया माइनस में दो सौ छब्बीस एक्स, ये माइनस में दो सौ छब्बीस वाई, और इन दोनों को जोड़ोगे तो माइनस में छह सौ अठहत्तर आएगा। माइनस का 226 उभयनिष्ठ ले लीजिए, बच जाएगा x plus Y, इधर है माइनस में 678। माइनस के 226 का उधर ले जाके भाग लगा दीजिए तो x plus Y बराबर आ जाएगा तीन। समीकरण संख्या भी तीन। ठीक है, तो देखिए अब x तथा y के गुणांक क्या हो गए, छोटे छोटे हो गए, एक एक गुणांक हो गए। अब घटा लीजिए समीकरण एक और दो को। समीकरण एक माइनस समीकरण दो से जब आप घटाएंगे तो देखिए माइनस करना है तो एक सौ बावन माइनस तीन सौ अठहत्तर, तो ये देखिए एक सौ बावन माइनस करना है माइनस का तीन सौ अठहत्तर, तो ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। प्लस होने के बाद में आठ और दो दस हासिल एक, आठ और पाँच तेरह हासिल एक, तो ये हो जाएगा पाँच सौ तीस। कितना हो जाएगा, पाँच सौ तीस एक्स। ठीक है, इन दोनों को घटाइए तो माइनस में आ जाएगा पाँच सौ तीस वाई, पाँच सौ तीस वाई, और बराबर में, बराबर में क्या आ जाएगा, देखिए माइनस चौहत्तर में से घटाएंगे छः सौ चार, तो ये भी आ जाएगा प्लस का पाँच सौ तीस आ जाएगा क्या? प्लस का 530 आ जाएगा। 530 उभयनिष्ठ ले लेंगे तो x माइनस वाई बराबर एक आ जाएगा। समीकरण संख्या चार। तो ट्रिक समझ में आई आपको, इतनी बड़ी संख्याओं में उलझना नहीं है, आपको याद रखना है। किस प्रकार से याद रखेंगे, x तथा y के गुणांक क्या हैं, बड़े बड़े हैं और एक दूसरे में, एक समीकरण से दूसरे समीकरण में चेंज हो रहे हैं, इंटरचेंज हो रहे हैं। तो हम समीकरणों को जोड़ेंगे और घटाएंगे, समीकरण तीन और चार प्राप्त हो जाएंगी। तो देखिए अब समीकरण तीन प्लस समीकरण चार से, अब इन दोनों समीकरणों को जोड़िए तो दो एक्स बराबर आपके पास आ जाएगा चार और यहां से x बराबर आ जाएगा दो, तथा x का मान समीकरण समीकरण तीन में रखने पर, तीन में रखने पर y बराबर देखिए कितना आ जाएगा, समीकरण तीन में x का मान रख दीजिए दो, y बराबर आ जाएगा एक। X बराबर दो और y बराबर क्या प्राप्त हो जाएगा बच्चों आपको एक। समझ में आया? प्रश्न संख्या सात का भाग पांच आपको किस प्रकार से करना है, थोड़ा सा ट्रिकी है लेकिन आप याद रख पाएंगे बच्चों आसानी से। देखिए अब आखिरी सवाल प्रश्नावली 3.7 का प्रश्न संख्या आठ, यहां पर दिया गया है ABCD एक चक्रीय चतुर्भुज है। यहां इस शब्द पे गौर कीजिए बच्चों, चक्रीय चतुर्भुज। चक्रीय चतुर्भुज का एक गुणधर्म आप सभी को पता होना चाहिए। चक्रीय चतुर्भुज का एक इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है बच्चों, क्या है, इसके इसके सम्मुख कोण, सम्मुख कोण समपूरक, समपूरक का मतलब योगफल 180 डिग्री होते हैं। तो चक्रीय चतुर्भुज नाम आते ही ये गुणधर्म आपको याद आ जाना चाहिए। अब पढ़िए आगे, देखिए आकृति 3.7 में इस प्रकार से एक चक्रीय चतुर्भुज है। इस चक्रीय चतुर्भुज के कोण ज्ञात कीजिए, कोण ज्ञात करने हैं। कोण ए आपको दे रखा है चार वाई प्लस बीस डिग्री, बी आपको दे रखा है तीन वाई माइनस पांच, सी दे रखा है माइनस चार एक्स और डी दे रखा है माइनस सात एक्स प्लस पांच। तो गुणधर्म कौन सा है, सम्मुख कोणों का योग 180 डिग्री होता है। तो इसी गुणधर्म का प्रयोग करेंगे। सबसे पहले हल में लिखेंगे, हल में हम लिखेंगे, हम जानते हैं कि, हम जानते हैं कि किसी भी, किसी भी चक्रीय चक्रीय चतुर्भुज चतुर्भुज के सम्मुख सम्मुख कोण समपूरक होते हैं होते हैं। अतः कोण ए प्लस कोण सी बराबर कोण बी प्लस कोण डी बराबर 180 डिग्री। सम्मुख कोण ए के सामने वाला सी, ए और सी का टोटल 180 डिग्री, बी और डी का टोटल 180 डिग्री। इस प्रश्न में भी बच्चों यही एक ट्रिक है, अगर आपको चक्रीय चतुर्भुज की परिभाषा नहीं पता तो आप इस प्रश्न को हल नहीं कर पाएंगे। एक चतुर्भुज चक्रीय चतुर्भुज कहलाता है यदि इसके चारों शीर्ष किसी वृत्त की, वृत्त के ऊपर स्थित हों, और इसका एक ही गुणधर्म है, वो क्या है, इसके सम्मुख कोण क्या होते हैं, समपूरक होते हैं। तो इस गुणधर्म का प्रयोग करके हम इस प्रश्न को हल कर लेंगे। देखिए ए और सी का योग कीजिए, माइनस चार एक्स, ए तो है, ए तो है चार वाई प्लस बीस डिग्री, ये तो है चार वाई प्लस बीस डिग्री, और सी है माइनस चार एक्स, योगफल होगा 180 डिग्री के बराबर। तो यहाँ से माइनस चार एक्स प्लस चार वाई बराबर हो गया, ये 20 डिग्री उधर जाके घट जाएगा 160 डिग्री। चार कॉमन ले लीजिए, माइनस एक्स प्लस वाई, चार चौक सोलह, चालीस डिग्री। समीकरण संख्या एक। तथा कोण बी और कोण डी देखिए, तीन वाई, तीन वाई माइनस पाँच, तीन वाई माइनस पाँच डिग्री, तीन वाई माइनस पाँच डिग्री, माइनस सात एक्स प्लस पाँच डिग्री, और दूसरा कोण है माइनस सात एक्स प्लस पाँच डिग्री बराबर कितना होगा 180 डिग्री के। माइनस पाँच डिग्री प्लस पाँच डिग्री कैंसिल, माइनस सात एक्स प्लस तीन वाई माइनस सात एक्स प्लस तीन वाई बराबर कितना जाएगा 180 डिग्री। समीकरण संख्या दो। किस प्रकार से दो समीकरण प्राप्त करेंगे हम? हम प्राप्त करेंगे बच्चों इस गुणधर्म का प्रयोग करके। कौन से गुणधर्म का? चक्रीय चतुर्भुज के सम्मुख कोण क्या होते हैं, समपूरक। इस प्रकार से दो समीकरण प्राप्त हो गई एक्स तथा वाई में, द्विचर रैखिक समीकरण युग्म हमें प्राप्त हो गया। किसी भी एक बीजगणितीय विधि से हल कर लेंगे। मैं लगा रहा हूं प्रतिस्थापन विधि। तो देखिए समीकरण एक से y का मान समीकरण दो में रखने पर समीकरण दो क्या है? माइनस सात एक्स प्लस तीन वाई, माइनस सात एक्स प्लस तीन वाई बराबर एक सौ अस्सी डिग्री। यहाँ माइनस सात एक्स प्लस तीन वाई, वाई का मान क्या हो जाएगा? वाई का मान हो जाएगा एक्स प्लस चालीस डिग्री। वाई का मान हो जाएगा एक्स प्लस चालीस डिग्री बराबर बराबर एक सौ अस्सी डिग्री। यहाँ से माइनस सात एक्स प्लस तीन एक्स बराबर एक सौ अस्सी डिग्री माइनस एक सौ बीस डिग्री। देखिए ये माइनस का चार एक्स आ जाएगा, माइनस का चार एक्स आ जाएगा और यहाँ बच जाएगा साठ डिग्री और x का मान आ जाएगा माइनस में पंद्रह डिग्री। X का मान क्या आ जाएगा? माइनस में पंद्रह डिग्री आ जाएगा तथा y का मान आ जाएगा माइनस पंद्रह डिग्री प्लस चालीस डिग्री। चालीस में से पंद्रह घटा लीजिए, कितना आ जाएगा? पच्चीस डिग्री। Y का मान कितना आ जाएगा? पच्चीस डिग्री। X तथा y के मान रखकर अब हम इस चक्रीय चतुर्भुज के कोण ज्ञात कर लेंगे। देखिए अतः आगे लिखेंगे, अतः कोण A बराबर चार वाई प्लस बीस डिग्री बराबर चार वाई की जगह पच्चीस प्लस बीस डिग्री, पच्चीस चौक सौ और बीस एक सौ बीस डिग्री हो गया। कोण बी, कोण बी बराबर आ जाएगा तीन वाई माइनस पाँच डिग्री, तीन गुणा पच्चीस पिचहत्तर माइनस पाँच कितना हो गया? सत्तर डिग्री। कोण सी, कोण सी बराबर हो जाएगा माइनस चार गुणा माइनस पंद्रह डिग्री अर्थात प्लस का साठ डिग्री। कोण डी बराबर, कोण डी बराबर है माइनस सात एक्स माइनस सात एक्स की जगह माइनस का पंद्रह डिग्री प्लस पाँच, पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच, एक सौ पाँच और पाँच कितना हो जाएगा? एक सौ दस डिग्री। तो इस प्रकार से कोण ए बराबर 120 डिग्री, बी बराबर 70 डिग्री, सी बराबर 60 डिग्री और कोण डी बराबर 110 डिग्री आपको मिल जाएगा। बच्चों उम्मीद करता हूं इस प्रश्न में अब आपको कोई दिक्कत नहीं रहेगी। याद रखिएगा चक्रीय चतुर्भुज के सम्मुख कोण क्या होते हैं? संपूरक, अर्थात इनके सम्मुख कोणों का योगफल होता है 180 डिग्री। प्रश्नावली 3.7 के सभी प्रश्न आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे बच्चों। अब आप पुनः एक बार इनकी प्रैक्टिस करेंगे। खुश रहिए, धन्यवाद।